हम बात कर रहे हैं wipro की। लास्ट ट्रेडिंग डे की बात करें तो wipro में हमको गिरावट के साथ ही क्लोजिंग देखने के लिए मिली है और काफ़ी दिनों से स्टॉक हमको गिरावट में नज़र आ रहा है। छोटी मोटी रिकवरी आई भी थी इसमें 425 तक की, लेकिन वहाँ से आगे हमको सेलिंग प्रेशर देखने के लिए मिला है। बहुत काफ़ी दिनों से ये स्टॉक भाग नहीं रहा है। आईटी सेक्टर में पूरे हमको गिरावट देखने के लिए मिल रही है, लेकिन अभी market में जिस तरह हमको तेज़ी नज़र आ रही है तो यहाँ से अभी आईटी सेक्टर भी भागता हुआ हमको नज़र आ सकता है। स्पेशली wipro और इन्फोसिस की बात की जाए, काफ़ी दिनों से इनमें रिकवरी नज़र नहीं आई है, तो यहाँ हमको एक चांस बन सकता है इस लेवल पर। अभी 400 का लेवल जो है एक मेजर रेजिस्टेंस का काम करने वाला है, बड़े रेजिस्टेंस का काम करने वाला है। हम देख सकते हैं कि इसी लेवल पर सपोर्ट लेवल ले रहा था, इसको जैसे ही ब्रेकडाउन किया है 380 के हमको फॉल देखने के लिए मिले। अगर यहाँ आप पोजीशन बनाते हो तो हमारा इमीडिएट टारगेट रहेगा 400 का लेवल।
अगर आप DEMAT ACCOUNT ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।
400 का लेवल हमको इजीली नेक्स्ट वीक में नज़र आ सकते हैं। अगर इसको ब्रेकआउट कर गया तो नेक्स्ट टारगेट रहेगा 410 का और फिर 420 तक का हमको इसमें टारगेट देखने के लिए मिल सकते हैं। पोजीशन बनाई हुई है तो इसमें होल्ड करके चला जा सकता है।